दिखे आजादी के 75 वे अमरित महोतसब में जैसा कि आप देख रहे हैं पूरा जो माहौल है शहर का प्रदेश का देश का बिलकुल तिरंगा में हो चुका है और खासतों पर मैं बताना चाहते हूं माने प्रधान मंत्री जी के आभान पर्ण माने मुख्य मंत्री जी के प्रे कर 17 तारिक तक जो बिभिन कारिक्रम आयोजित होने है नगर निकम के माध्यां से जिसकी रूप रेखा हमारे द्वारा पूरे नगर निकम के परिवार के द्वारा तै की जा चुकी है जिसमें मैं आपको विस्तरत रूप से बताओं कि कल एक तिरंगा रैली हो चुकी है लोगों से आभान करने के लिए कि अपने घर पर तिरंगा अवश्य लगाए हर घर तिरंगा होना चाहिए कल से हमारे जो कारिकरम लगे हैं 11 अगस्त से कल स्कूल के बच्चों की एक मैराथन दोड तिरंगा लेकर हम करवा रहे हैं नगर निकम के माध्यम से जिसमें हम पूरा नगर निकम परिवार भी रहेगा साथ ही हमारा 12 अगस्त को शहीद जो शहीदों के परिवारत से हैं लोग स्वतनता सेनानी के परिजनों को तिरंगा सूत्र में बांधने का काम करेंगे क्योंकि रक्षा वंधन का पावन पर्वपी है और 13 अगस्त को देश भक्ति पर विचार गोस्थी एवम बाद कॉलेजों के बच्चों द्वारा इसमें प्रतियोक्ताइं दी जाएंगी, साथ में 14 अगस्त को सान्स्idyar को त्रंगा रंगोली प्रतियोकता की जाएगी जो नगर निगमा परांगर में होनी है, साथ ही हमारा 12 अगस्त को शहर के भिभिन स्थानों पर पर मियावाकी के अं स्क्रतिक कारिक्रम प्रस्तोत की जाएंगे साथ ही हमारा 16 अगस्त को कवी सम्मेलन जिसकी थीम रहेगी आज की शाम तिरंगे के नाम जो हमारा पालीवाल होर है नगर निगम में उसमें आयोजित किया जाएगा और 17 अगस्त दुपहर में प्लास्टिक एवं संचारी रोग के विरुद एक जन जागरुकता रहली आयोजित की जाएगी ये सारी तैयारिया नगर निगम के माध्यम से अभी तक की जा चुकी है अब समय आ गया है इनको इंप्लीमेंट करने का तो कल से हमारे कारिक्रम शुरू हो जाएंगे और मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरे शह का अवश लहरा है